तोस्तो पिछले कुछ दिनों से हमें लगातार मैसेज मिल रहे हैं कि करज मुक्ती का कोई अचूक उपाय बताएं तो आज हम आपके लिए लेके आ रहे हैं करज मुक्ति का एक बहुती सटीक उपाई दोस्तों आप सबने फिटकरी देखी होगी और कभी न कभी आपने इसका उप्योग किया होगा खून रोकने से लेकर घाव ठीक करने तक इसमें ओस्दिय गुन भरे होते हैं आम जीवन में फिटकरी के ये सामानने उप्योग हैं लेकिन एक बात है जो आप सायद नहीं जानते होगे कि फिटकरी में ओस्दिय गुनों के अलावा शास्त्रिय उपाई भी फिटकरी के द्वारा किये जा सकते हैं तो आज हम आपको बताएंगे करज मुक्ती का एक बहुती सटीक उपाई जिसे आप फिटकरी के द्वारा कर सकते हैं अगर लगे कि कारोबार ठीक से नहीं चल रहा तो अपने ओफिस के में गेट पर लाल कपड़े में फिटकरी बांद कर लटका दें इससे कारोबार से जुड़ी हुई सभी बादाएं दूर हो जाएंगे और अगर आप लगातार करज में डूबते हुए जा रहे हैं इससे मुक्ती नहीं पा रहे तो फिटकरी का ये उपाई जो हम आपको बताने जा रहे हैं ये आपके काम आ सकता है दोस्तों इसके लिए फिटकरी का एक छोटा टुकडा ले इस पर थोड़ा सा सिंदूर छिड़के अब एक ताजा पान के पत्ते में इसे लपेट कर लाल धागे जिसमें आपका लावा भी ले सकते हैं लाल धागे में इस पान के पत्ते को बांद दे और पान की इस पोटली को शनिवार के दिन शाम के समय किसी भी पीपल की पेड के नीचे मिट्टे में दबा दे ऐसा करने से धीरे धीरे आप करद से मुक्त हो जाएंगे कहीना कहीं से जल्द ही धन प्राप्ति के योग बनेंगे तो उमीद है दोस्तों आपको हमारी ये जानकारी अच्छी लगी होगी हमारा आपसे निवेधन है अगर जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद